Oracle database सीखने के लिए हमारे चैनल learn coding को सब्सक्राइब करें। आज का हमारा टॉपिक है alias. alias क्या होता है, sql में alias को कैसे अप्लाई करते हैं, इसका यूज़ क्या है, एक एक चीज़ हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले what is alias. SQL alias is use to give a temporary name of table और कॉलम। ये जो alias होता है ना, ये क्या करता है, हम जो भी Oracle database में टेबल बना के रखते हैं या फिर जो भी कॉलम होता है हमारे टेबल में, उस टेबल या फिर कॉलम का एक टेम्पररी नेम ये हमें प्रोवाइड करता है। तो ये जो टेम्पररी नेम हमें प्रोवाइड करता है alias, ये नेम केवल उसी क्वेरी तक वैलिड रहता है जो क्वेरी हम फायर करते हैं। उसके अलावा फिर ये alias जो हम बनाए हुए होते हैं टेम्पररी नेम टेबल या फिर कॉलम का, वो इरेज हो जाता है। ठीक है, तो दो तरीके से हम अप्लाई कर सकते हैं alias को अपने Oracle database में। पहला होता है column alias, दूसरा होता है table alias. तो कॉलम लेवल alias कैसे हम अप्लाई करेंगे उसका सिंटैक्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। आपको लिखना पड़ेगा सेलेक्ट कॉलम का नेम, क्योंकि हम कॉलम लेवल alias के भी बात कर रहे हैं। कॉलम नेम आप यहाँ पे देंगे एज alias नेम। उसके बाद alias का नेम यहाँ पे आपको देना है, जो भी नया नेम आप लेना चाहते हैं। फ्रॉम टेबल का नेम, किस टेबल के कॉलम में आप अप्लाई कर रहे हैं उस टेबल का नेम भी यहाँ पे मेंशन करना होगा। तो चलिए प्रैक्टिकल करके देखते हैं इसी चीज़ को। Select star from EMP table हमने किया तो ईएमपी टेबल हमारे पास आ चुका है। तो इस ईएमपी टेबल में ये चार कॉलम हैं, लेकिन आप इस वाले कॉलम को ध्यान से देखिए, ई इनकम इस कॉलम का नेम है। तो ये ई इनकम जो नेम है ये काफ़ी मीनिंगलेस नेम है, ठीक है, समझने में भी दिक्कत होगी, कोई इसे कुछ भी समझ सकता है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इस कॉलम का एक मीनिंगफुल नेम प्रोवाइड करेंगे alias की मदद से, और साथ ही साथ alias में हम इसका एक छोटा सा नेम देंगे। तो चलिए प्रैक्टिकल करके देखते हैं कि कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम सेलेक्ट लिख रहे हैं क्योंकि हम रिकॉर्ड भी देखेंगे उसी alias कॉलम के थ्रू। तो सेलेक्ट, उसके बाद कॉलम का नेम क्या है हमारे, ई इनकम। ठीक है, ई इनकम हमारे कॉलम का नेम है, तो इसका नाम हम देंगे एज। एज हम यूज़ करें alias बनाने के लिए, नेम दे देते हैं सैलरी। सैलरी एक मीनिंगफुल नेम है, कोई भी देखेगा समझ जाएगा एम्प्लॉय का सैलरी इस कॉलम में डिफाइन किया गया है फ्रॉम ईएमपी। ठीक है, अभी अगर हम एंटर प्रेस करते हैं तो ये जो ई इनकम कॉलम का रिकॉर्ड है two twenty thousand, ten thousand, fifteen thousand, twenty thousand, ये हमारा सैलरी के फॉर्म में दिखेगा। सैलरी नेम के थ्रू इस रिकॉर्ड को हम देख पाएंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए सैलरी हमारा कॉलम का नेम बन गया है, जो यहाँ पे ई इनकम था, और जो डेटा यहाँ पे था सेम वही डेटा यहाँ पे भी है। तो कहने का ये मतलब है कि रिकॉर्ड में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, हम जिस भी कॉलम का alias बनाते हैं वो केवल उसी क्वेरी तक ही दिखता है। ये जो क्वेरी हमने बनाया ये सैलरी जो दिख रहा है कॉलम का नेम, ये बस इसी क्वेरी के लिए है। अगर अब हम अपने टेबल को देखें तो वहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है। यहाँ पे देखो ई इनकम ही है, लेकिन टेम्पररी नेम हमने रिकॉर्ड देखने के लिए बनाया था ई इनकम का सैलरी, तो हमने रिकॉर्ड देखा, हमारा काम हो गया। उसके बाद फिर से वो डेटाबेस से इरेज हो गया, फिर ओरिजिनल नेम ही है। ओरिजिनल टेबल में कोई भी चेंजेस नहीं होता है अगर हम alias परफॉर्म कराते हैं तब। अब अगर मान लो हम यहीं पे बहुत सारे कॉलम का रिकॉर्ड एक साथ देखना चाहते हैं, मान लो हम ई I D E name भी देखना चाहते हैं और इनकम को हम सैलरी के फॉर्म में alias के थ्रू देखना चाहते हैं, तो हमें बाकी कॉलम का नेम भी यहाँ पे क्या करना होगा, मेंशन करना होगा। तो यहाँ पे देखो स्टार्टिंग का जो दो कॉलम है वो एज it is हमारा आया है जैसा हमारे ओरिजिनल टेबल में था, लेकिन ये जो इनकम वाला कॉलम है इसका जो डेटा है वो सैलरी के फॉर्म में आया है। सैलरी कॉलम का नेम है और डेटा सेम टू सेम है, क्योंकि इनकम का हमने एक alias बना दिया है सैलरी। तो alias हम यूज़ करते हैं किसी भी टेबल या फिर कॉलम का एक न्यू नेम प्रोवाइड करने के लिए, जो कि पहले वाले नेम से छोटा होना चाहिए, ताकि ये नेम काफ़ी बड़ा था, ये कॉम्प्लिकेट भी है, टाइपिंग करने में भी मिस्टेक हो सकता है, तो इसका एक मीनिंगफुल नेम हमने दिया और alias ओरिजिनल टेबल में कोई अफेक्ट नहीं करता है।
table alias कैसे अप्लाई करेंगे हम अपने डेटाबेस में, हमें लिखना होगा select column name from table name as alias name. आपको क्या करना है, यहाँ पे कॉलम का नेम मेंशन करना है जिस भी टेबल का आप alias बना रहे हैं, उसके बाद एज लिखना है और alias का नेम जो भी आप नया नेम लेना चाहते हैं। तो यहाँ पे आप जो भी नेम लेंगे वो एक टेम्पररी नेम होगा, वो केवल इसी क्वेरी तक ही रहेगा जो कि इस टेबल का एक टेम्पररी नेम जनरेट हो रहा है, ठीक है। तो चलिए इसे भी प्रैक्टिकल करके हम देखते हैं।
टेबल लेवल alias परफॉर्म कराने के लिए हम आपको दो टेबल दिखाना चाहेंगे, एक हमारा ई एम पी टेबल ही है और एक इस टू टेबल है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों टेबल के कॉलम्स को ज्वाइन करेंगे और एक सिंगल टेबल के फॉर्म में इनके रिकॉर्ड को देखेंगे, दोनों टेबल के रिकॉर्ड को, ठीक है। ज़्यादातर टेबल लेवल alias का यूज़ ज्वाइनिंग में ही किया जाता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि कैसे परफॉर्म करेंगे। सबसे पहले हमें लिखना होगा सेलेक्ट, हम एम्प्लॉय टेबल का दो कॉलम लेते हैं, एक लेते हैं ई नेम और एक ई I D लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फ़िलहाल हम लेते हैं इसका एक ही कॉलम ई नेम कॉमा, उसके बाद हम स्टूडेंट वाले टेबल का एक कॉलम ले लेते हैं एस एड्रेस। तो यहाँ पे हम क्या ले लेते हैं, एस एड्रेस। उसके बाद हमें लिखना है फ्रॉम ई एम पी कॉमा दोनों टेबल का नेम, क्योंकि हमने दोनों टेबल का एक एक कॉलम लिया, इसका एक कॉलम हमने लिया और इसका एक कॉलम लिया, इसीलिए दोनों टेबल का नेम हमने यहाँ पे लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, लिखेंगे वेयर। अब हमें ज्वाइन करना है, तो ज्वाइन हम यूनिक कॉलम से ही कर सकते हैं। इस ई I D को और इस एस I D को देखिए, दोनों में एक तरह का रिकॉर्ड है, सेम रिकॉर्ड है, तो हम इन्हीं के थ्रू ज्वाइनिंग परफॉर्म करेंगे।
तो हम लिखेंगे where E I D equal S I D, हम एंटर मारे तो यहाँ पे देखो हमारे सामने रिकॉर्ड तो आ चुका है, लेकिन अगर ये हम ये क्वेरी हम किसी को दिखाते हैं तो वो ये नहीं समझ पाएगा कि ये ई I D कहाँ से आ गया, ये क्या है, और ये एस I D क्या है, ये कहाँ से आ गया, किस कॉलम का ये, किस टेबल का ये कॉलम है। तो उसी मीनिंगलेस क्वेरी को हम एक मीनिंग प्रोवाइड करने के लिए यहाँ पे एम्प्लॉय टेबल का ई नाम का बना देंगे alias और इस टू टेबल का एक एस नाम का alias बना देंगे। अब अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ E dot E I D और यहाँ पे S dot S I D, तो कोई भी देख के ये समझ जाएगा। अगर हम किसी को ये टेबल नहीं भी दिखाते हैं, ये टेबल नहीं भी दिखाएंगे, तो वो देख के समझ जाएगा कि ये जो ई I D column है ये एम्प्लॉय टेबल का है, क्योंकि एम्प्लॉय का हमने यहाँ पे ई alias बनाया है। और ये जो एस I D column है ये स्टूडेंट टेबल का है, क्योंकि स्टू टेबल का जो alias है वो एस है। और इस alias के थ्रू अगर हम एंटर मारते हैं तो फिर हमारा सेम ही रिकॉर्ड आया है, लेकिन अभी हम alias के थ्रू ज्वाइनिंग परफॉर्म किए हैं तो इस क्वेरी का एक मतलब निकला है। और जब हम क्वेरी परफॉर्म कर रहे थे तो इस alias के थ्रू हमने ज्वाइन करके ये रिकॉर्ड फेच किया है। तो alias हम यूज़ करते हैं किसी भी क्वेरी को मीनिंगफुल बनाने के लिए, या फिर किसी बड़े कॉलम या टेबल के बड़े नेम को शॉर्ट फॉर्म में रिप्रेजेंट करने के लिए टेम्पररी हम alias बनाते हैं। जैसे ई एम पी का शॉर्ट नेम ई ले लिया हमने, इस टू का शॉर्ट नेम एस ले लिया हमने। और जो alias होता है ना वो पर्टिकुलर क्वेरी तक ही काम करता है, वो ओरिजिनल टेबल में कोई भी अफेक्ट नहीं करता है। तो ये होता है oracle database में alias.